नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। देखिए, सबसे पहले तो अभी मैं आपको बताना चाहूँगा कि आज जो है SSC GD का कोई एग्ज़ाम नहीं है। तो इस वीडियो में हम लोग रीजनिंग के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखेंगे। जितने भी अभी तक शिफ्टों के एग्ज़ाम हुए हैं उन्हीं शिफ्टों के आधार पर हम लोग रीजनिंग के क्वेश्चन देखेंगे। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से एक बात कहूँगा, जो लोग नए हैं तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, निर्देश है प्रश्न संख्या एक से तीन तक की निर्देश है। क्या कहता है, प्रत्येक प्रश्न में दिए गए विकल्पों में से संबंधित अक्षरों, शब्दों अथवा संख्या को चुनना है। जैसे कि आपका पहला क्वेश्चन है आपका, और पहले क्वेश्चन में लगा हुआ है यहाँ पर क्वेश्चन मार्क। तो इस टाइप के क्वेश्चन में क्या होता है, जो तरीका पहले से दूसरे या दूसरे से पहले बनने में लगता है वही तरीका हम लोग आगे अप्लाई करते हैं। तो देखिए इसमें क्या होगा, बैंगची जो है, बैंगची किसे कहते हैं, मेढक के बच्चे को। उसी प्रकार शावक किसके बच्चे को कहते हैं, ऑप्शन बी सिंह। अगला है चेयर का संबंध है इससे, तो टेबल का संबंध किससे होगा ये बताना है। तो जो तरीका पहले से दूसरे में लगेगा वही तरीका हम लोग आगे अप्लाई करेंगे। पहले से दूसरे या दूसरे से पहले में लगेगा वही तरीका हम लोग आगे अप्लाई करने वाले हैं। तो चेयर से बनाते हैं, सबसे पहले अल्फ़ाबेट लिखते हैं C H A I R. इससे क्या बन रहा है आपका R I A H C. Okay, तो यहाँ पर देखिए पीछे से सारे अल्फ़ाबेट पलट गए। आर देखिए आगे आया, आई देखिए आगे आया, ए बी आपका वहीं रहा, एच पीछे चला गया और सी जो है पीछे चला गया। यही तरीका टेबल के अल्फ़ाबेट कोड में लगाएंगे, अल्फ़ाबेट में लगाएंगे। तो टेबल के सारे अल्फ़ाबेट लिख लेते हैं, T A B L E, पीछे से सारे अल्फ़ाबेट पलट देते हैं। ई आगे आ गया, एल, फिर बी, फिर ए, फिर टी। तो ये जो अल्फ़ाबेट मिला ये कौन से ऑप्शन में आ रहे हैं, ऑप्शन सी में। तो option C is right answer. अब देखिएगा तीसरा क्वेश्चन है और तीसरे क्वेश्चन में लगा या लगा है यहाँ पर क्वेश्चन मार्क। तो इसमें भी वही तरीका लगेगा जो तरीका पहले और दूसरे के बीच होगा या दूसरे से पहले के बीच होगा, वही तरीका हम लोग आगे अप्लाई करेंगे। तो देखिए छत्तीस जो होता है ये होता है छः का स्क्वायर और चौंसठ जो होता है ये होता है आठ का स्क्वायर। छः और आठ के बीच डिफरेंस कितने का, दो का, मतलब दो की वृद्धि हो रही है। और पीछे अगर जाते हैं आठ से छः तो दो घटता है। ओके, तो हम लोग पीछे जाते हैं दो घटाने के लिए। अब देखिए यहाँ पर इक्यासी है, ये होता है नौ का स्क्वायर, तो पीछे जाएंगे तो कितना घटाएंगे, दो। तो नौ में से सात, नौ में से दो घटेगा तो सात हो जाएगा। सात का स्क्वायर करेंगे तो ऊपर क्वेश्चन मार्क की जगह पर आपका आंसर आ जाएगा, तो उनचास। Option A is right answer. अब देखिए निर्देश है प्रश्न संख्या चार से छः तक की, दिए गए विकल्पों में से विषम शब्द, अक्षरों अथवा संख्या युग्म को चुनना है। तो चौथे क्वेश्चन में आपको विषम बताना है कि विषम क्या होता है कि चार ऑप्शन दे दिए जाते हैं, इसमें से जो तीन ऑप्शन होते हैं वो आपके क्या हो जाते हैं, समान हो जाते हैं, और जो एक ऑप्शन बचता है वो अन्य तीनों से क्या हो जाता है, भिन्न हो जाता है, विषम हो जाता है, संगत हो जाता है। ये सभी नाम होते हैं। तो कैसे करेंगे देख लेते हैं।
तो इसमें विषम हो जाएगा ऑप्शन ए। क्यों? क्योंकि देखिए पच्चीस, एक सौ पच्चीस होता है पाँच का क्यूब, सात सौ उनतीस होता है सात का क्यूब, सॉरी नौ का क्यूब होता है, और तीन सौ तैंतालीस होता है सात का क्यूब। लेकिन ग्यारह सौ इकतीस जो है वो किसी भी संख्या का क्यूब नहीं है, तो विषम हो जाएगा ऑप्शन ए। अब पांचवें क्वेश्चन में विषम बताना है, तो एक एक ऑप्शन चेक करते हैं। सबसे पहले अल्फ़ाबेट कोड लिखते हैं। एन का कोड होता है चौदह, ओ का होता है पंद्रह और एल का होता है बारह। तो चौदह से पंद्रह बना तब का तब आपका एक जुड़ा, और पंद्रह से बारह बना तीन घटा। अब ऑप्शन बी चेक करते हैं। डी का कोड होता है चार, ई का होता है पाँच और बी का होता है दो। चार से पाँच बना एक जुड़ा और पाँच से दो बना तीन घटा। ओके, तो दो ऑप्शन आपके सेम हो गए। अब ऑप्शन सी चेक करते हैं। आर का कोड होता है अठारह, टी का होता है बीस, पी का होता है सोलह। तो अठारह से बीस बना क्या हुआ, दो जुड़ा, और बीस से सोलह बना तब आपका चार घटा। ऑप्शन डी चेक करते हैं। एच का कोड होता है आठ, आई का होता है नौ, एफ का होता है छः। आठ से नौ बना तब आपका एक जुड़ा, नौ से छः बना तीन घटा। तो देखिए ऑप्शन ए, ऑप्शन बी और ऑप्शन डी सभी में एक जुड़ रहा और तीन घट रहा, एक जुड़ रहा तीन घट रहा, एक जुड़ रहा तीन घट रहा, लेकिन ऑप्शन सी में ऐसा नहीं है, तो विषम हो जाएगा ऑप्शन सी। अगला छठा, छठे में आपका कौन सा विषम होगा, तो ढोलक, मेंडोलिन, गिटार और वायलिन, ये सभी तीनों चीज़ें आपकी एक ही हो जाती हैं, लेकिन ढोलक आपकी अलग चीज़ है। नेक्स्ट निर्देश है प्रश्न संख्या आठ से दस तक की। इन प्रश्नों में एक अनुक्रम दिया गया है जिसमें एक पद लुप्त है। दिए गए विकल्पों में से वह सही विकल्प चुनिए जो अनुक्रम को पूरा करेगा। तो आठवां क्वेश्चन है, इसमें आपको बताना है कि यहाँ पर क्वेश्चन मार्क की जगह पर क्या आएगा। तो हम लोग क्या करते हैं, सभी के पहले पहले अल्फ़ाबेट उठा लेते हैं। जेड से बनाते हैं टी, तो जेड का कोड होता है छब्बीस, टी का कितना होता है बीस, तो छब्बीस से बीस बना क्या हुआ छः घटा। अब टी से बनाते हैं एन, एन का कोड कितना होता है चौदह, बीस से चौदह बना क्या हुआ छः घटा। पीछे सभी में छः छः घटा तो आगे भी छः घटेगा, चौदह में छः घटाते हैं तो आठ, आठ किसका होता है एच का, तो पहला अल्फ़ाबेट हमें क्या मिल गया एच। अब सभी के दूसरे दूसरे अल्फ़ाबेट उठा लेते हैं, एक्स से बनाते हैं आर, एक्स का कोड कितना होता है चौबीस, आर का होता है अट्ठारह, चौबीस से अट्ठारह बना कितना हुआ छः घटा। अब आर से बनाते हैं एल, एल का कोड कितना होता है बारह, अठारह से बारह बना क्या हुआ छः घटा, पीछे सभी में छः छः घटा तो आगे भी छः घटेगा, बारह में छः घटाएंगे तो छः, छः किसका होता है एल का, सॉरी छः किसका अल्फ़ाबेट कोड होता है एफ का होता है। तो दो अल्फ़ाबेट हमें एच और एफ मिल गए, जो कि ऑप्शन ए में भी नहीं है, ना ऑप्शन बी ना ऑप्शन सी, लेकिन ऑप्शन डी में दो स्टार्टिंग के अल्फ़ाबेट एच और एफ मिल गए, तो option D is right answer. नौवां क्वेश्चन है, यहाँ पर लगा हुआ है क्वेश्चन मार्क, यहाँ पर कौन से अल्फ़ाबेट आएंगे।
तो अब हम लोग क्या करते हैं, सभी के पहले पहले अल्फ़ाबेट उठा लेते हैं। बी से बनाते हैं एच, तो बी का कोड होता है दो, एच का होता है आठ। दो से आठ बना क्या कितना जोड़ा छः। अब एच से बनाते हैं एन, एन का कोड कितना होता है चौदह, आठ से चौदह बना कितना जोड़ा छः। पीछे सभी में छः छः जोड़ा तो आगे भी छः जोड़ेगा, तो चौदह में छः जोड़ते हैं तो बीस, बीस किसका होता है टी का। तो पहला अल्फ़ाबेट हमें मिल गया टी। अब सभी के दूसरे दूसरे अल्फ़ाबेट उठाते हैं, डी से बनाते हैं जे, डी का कोड होता है चार और जे का कोड कितना होता है दस। चार से दस बना कितना जोड़ा छः। अब जे से बनाते हैं पी, पी का होता है सोलह, दस से सोलह बना कितना जोड़ा छः, तो आगे भी छः जोड़ेगा तो सोलह में छः जोड़ेंगे बाईस, बाईस किसका होता है वो वी का। दो अल्फ़ाबेट हमें टी भी मिल गए, जो कि ऑप्शन ए में भी नहीं है, ना ऑप्शन बी ना ऑप्शन डी में, लेकिन ऑप्शन सी में स्टार्टिंग के दो अल्फ़ाबेट हमें टी भी मिल रहे हैं। ओके, तो यही आपका आंसर हो जाएगा, तो option C is right answer. अगला क्वेश्चन है एक सौ तेरह कामा दो सौ पच्चीस कामा चार सौ उनचास, यहाँ लगा हुआ है क्वेश्चन मार्क, कैसे करेंगे? एक सौ तेरह से दो सौ पच्चीस बनाते हैं, तो एक सौ तेरह में दो का मल्टीप्लाई और एक को घटा दिया तो हमें क्या मिल गया दो सौ पच्चीस। दो सौ पच्चीस से हम लोग चार सौ उनचास बनाते हैं, तो दो सौ पच्चीस में भी दो का मल्टीप्लाई कर देंगे और एक घटा देंगे, मतलब एक सीरीज चल रही है, दो का गुणा और एक घटा रहे हैं, तो चार सौ उनचास में भी यही तरीका लगाएंगे। चार सौ उनचास दो का मल्टीप्लाई करते हैं, दो नहीं अठारह की आठ, हाथ से लगा एक, दो चक्कू आठ, एक नौ, दो चक्कू आठ, और एक को घटा देंगे तो हमें क्या मिल जाएगा आठ सौ सत्तानवे। Option A is right answer. अगला है दिए हुए विकल्पों में से उस शब्द को चुनिए जो दिए गए शब्द में शामिल अक्षरों से नहीं बनाया जा सकता है। शब्द आपका दिया हुआ है, चार ऑप्शन है, इसमें से आपका ऑप्शन में से कौन सा नहीं बनेगा, तो एक एक ऑप्शन चेक करते हैं। सबसे पहला है स्काउट। स्काउट के अल्फ़ाबेट ऊपर आ रहे हैं, तो देखिए स्काउट में अल्फ़ाबेट यू यूज हो रहा है जो कि ऊपर नहीं आ रहा है, तो ऑप्शन ए आपका नहीं बन सकता, तो option A is right answer. अगला है इकतीस विद्यार्थियों की एक कक्षा में, तो टोटल कितने इकतीस विद्यार्थी, इकतीस इजकल टू कक्षा में अरुण का प्रारंभ से स्थान कितना है सत्रह, तो सत्रह, और अंत से उसका स्थान बताना तो प्लस अंत से बताना अंत से, और माइनस एक। अब देखिए सत्रह और में से एक गया सोलह, सोलह उधर जाएगा तो इकतीस में से सोलह घटाएंगे तो आपका कितना आ जाएगा, तो पाँच पंद्रह, तो option B is right answer. अगला राजू के सम्मुख उत्तर दिशा है और वह तीस मीटर आगे चलकर, मान लेते हैं ये स्टार्टिंग पॉइंट है, सम्मुख सामने मतलब उत्तर दिशा ऊपर होती है, और कितना जाता है तीस मीटर। आगे कहता है भाई बाएं मुड़ता है और पंद्रह मीटर जाता है, तो यहाँ से आपका बायां क्या हो जाएगा इधर की तरफ, कितना जाता है पंद्रह मीटर जाता है, पंद्रह मीटर। ओके, और फिर आगे क्या कहता है, वह दाएं मुड़कर पचास मीटर जाता, तो यहाँ से आपका दायां क्या हो जाएगा, ऊपर की तरफ, कितना जाता है, पचास मीटर। अंत में वह दाएं मुड़कर चलता है, तो यहाँ से आपका ऊपर दायां क्या हो जाएगा, इधर की तरफ। वह अब किस दिशा की ओर जा रहा है, तो ये दिशा कौन सी हो जाएगी, पूरब, तो option B is right answer. अगला है, यदि किसी दर्पण को एमन रेखा पर रखा जाए तो दी गई उत्तर आकृतियों में से कौन सी आकृति प्रश्नाकृति का सही प्रतिबिंब होगी। प्रश्नाकृति है और दर्पण आपका यहाँ रखा गया, तो यहाँ लेफ्ट वाली चीज़ें जो होंगी वो राइट में आ जाएंगी, राइट वाली चीज़ें लेफ्ट में आ जाएंगी। तो एक बॉक्स बना लेते हैं। सबसे पहले प्रश्न आकृति का ये वाला भाग देते हैं, वो कहाँ चला जाएगा, तो देखिएगा इस ये चला जाएगा आपका आगे की तरफ। ओके, तो बना देते हैं ऐसे, ऐसा हो जाएगा। अब ये बीच वाला पूरा भाग उठा लेते हैं, ये भी आपका कहाँ चला जाएगा, दूसरी तरफ। तो ऐसे ऐसे ऐसे, और इसको ऐसे मिला दिया, इसको ऐसे और इसको ऐसे, ये ये वाला फिगर बन गया। तो ये फिगर आपके कौन से ऑप्शन में आ रहा है, ऑप्शन डी में। निम्नलिखित में से किस उत्तर आकृति द्वारा प्रश्न आकृति पूरी होती है। थोड़ा सा जूम करते हैं। अब देखिए इसको यहाँ से मिला देते हैं, जहाँ जहाँ रेड पॉइंट होगा वैसे ही आपका फिगर बन जाएगा। ओके, और एक एरो बना देते हैं ऐसे ऐसे और ऐसे, बन गया। और फिर ये लाइन ऐसे, फिर ये लाइन ऐसे, ये फिगर बन गया। तो ये फिगर कौन से ऑप्शन में आ रहा है, ऑप्शन डी में। Option D is right answer. अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा आरेख शिक्षक, शिक्षित और नौकरी पेशा के बीच के संबंध को सही दर्शाता है। सबसे पहले शिक्षित आएगा, और शिक्षित जो होंगे वो शिक्षक होंगे, छोटा बन जाएगा। और नौकरी पेशा, जो शिक्षक होंगे वो भी तो नौकरी कर रहे हैं, तो नौकरी वाला ऐसा हो जाएगा नौकरी पेशा। तो ऐसा वेन डायग्राम बनेगा, तो option C is right answer. अगला, नीचे दिए गए मानों का प्रयोग करके दिए गए समीकरण को हल कीजिए और उत्तर संख्यात्मक मान संख्यात्मक मान में दीजिए। जैसे कि आपका आयत बराबर दस, ये सभी चिन्ह के नंबर दिए गए हैं, इन्हीं चिन्हों को इक्वेशन में अप्लाई करना है। पहले है ट्रायंगल, ट्रायंगल का नंबर कितना है पंद्रह। फिर है रेक्टेंगल, रेक्टेंगल का नंबर है दस, और ये छोटे कोष्टक में बंद हो जाएगा। और फिर डिवाइड बाई सर्किल, सर्किल का नंबर कितना है तीन। तो सबसे पहले छोटा कोष्टक सॉल्व करते हैं, दस और पंद्रह कितना हो जाएगा पच्चीस, पच्चीस बटे तीन आ जाएगा आपका, ये कितना आ जाएगा पच्चीस बटे तीन आ जाएगा। तो इसको जब काटते हैं तो पच्चीस बटे तीन आने के बाद तब कितना आता है, तो देखिए गाइस सर्कल का नंबर है पंद्रह और रेक्टेंगल ये मैंने छोटा वाला ले दिया, बड़ा वाला आपको लेना था, यहाँ पर नौ है तो यहाँ पर नौ कर दीजिएगा। पंद्रह और नौ कितना हो जाएगा, चौबीस हो जाएगा, चौबीस में तीन जब बटे कर देंगे तो आठ चौबीस, तो option D is right answer. अगला दिए गए विकल्पों में से लुप्त संख्या ज्ञात कीजिए। यहाँ पर बताना है कौन सा नंबर आएगा। तो एक एक कॉलम को सॉल्व करते हैं। पहले कॉलम में हमें तिरपन तेईस नंबर लाना है, कैसे लाएंगे? तो देखिए पाँच में छः का मल्टीप्लाई पाँच छक्का तीस, और तीस में सात को घटा देंगे तो हमें तेईस मिल जाएगा। अब देखिए चार में बीस का मल्टीप्लाई बीस, और बीस में छः घटा देंगे तो चौदह। इसी तरह हम लोग तीसरे कॉलम में लगाएंगे, तीन चक्कू बारह, बारह में से पाँच जाएगा तो कितना आ जाएगा, सात। ओके, तो option C is right answer. तो गाइस आज के इस वीडियो में इतना ही। थैंक यू, धन्यवाद।